Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 25 मई 2024 और 25 मई 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए अब देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, किस फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म ने अपनी धोखाधड़ी की रोकथाम और पता लगाने की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए device first risk AI platform Shield के साथ साझेदारी की है? Which food delivery platform has partnered with Shield, a device first risk AI platform, to enhance its fraud prevention and detection capabilities? First option है स्विगी, सेकेंड ऑप्शन है फूड पांडा, थर्ड ऑप्शन है जोमैटो या फोर्थ ऑप्शन है ईट श्योर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए स्विगी। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। Online food delivery platform Swiggy ने अपनी धोखाधड़ी की रोकथाम और पता लगाने की क्षमताओं को बढ़ाने के लिए device first risk AI platform Shield के साथ साझेदारी की है। शील्ड की डिवाइस इंटेलिजेंस स्विगी को प्रमोशन के दुरुपयोग को कम करने और डिलीवरी पार्टनर इकोसिस्टम के भीतर धोखाधड़ी की प्रथाओं को रोकने में सक्षम बनाएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, असम सरकार ने यूनिसेफ के सहयोग से कुशल आपदा रिपोर्टिंग और सहायता विवरण की सुविधा के लिए ड्रीम्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ड्रीम्स में डी का क्या अर्थ है? The Assam government has launched the DREAMS platform to facilitate efficient disaster reporting and aid distribution in collaboration with UNICEF. What is the meaning of D in DREAMS? First option है डिलीवरी, सेकेंड ऑप्शन है डाइजेस्टर, थर्ड ऑप्शन है डैमेज्ड या फोर्थ ऑप्शन है ड्यूरेशन।
बताइएगा दोस्तों, असम सरकार ने यूनिसेफ के सहयोग से कुशल आपदा रिपोर्टिंग और सहायता विवरण की सुविधा के लिए ड्रीम्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। ड्रीम्स में डी का क्या अर्थ है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, डाइजेस्टर। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। असम सरकार ने यूनिसेफ के सहयोग से कुशल आपदा रिपोर्टिंग और सहायता विवरण की सुविधा के लिए आपदा रिपोर्टिंग और सूचना प्रबंधन प्रणाली मंच शुरू किया है। ड्रीम्स महत्वपूर्ण प्रभाव डेटा एकत्र करता है, क्षतिग्रस्त फसलों, पशुधन हानि और अन्य आपदा बहाली प्रयासों के लिए राहत वितरण में तेजी लाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किस देश ने विश्व आर्थिक मंच के यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? Which of the following country has topped the World Economic Forum's Travel and Tourism Development Index 2024? First option है इंडिया, सेकेंड ऑप्शन है साउथ कोरिया, थर्ड ऑप्शन है जापान या फोर्थ ऑप्शन है यूएसए। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, यूएसए। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। वार्षिक रिपोर्ट से पता चला है कि विश्व आर्थिक मंच के यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में भारत की रैंक बढ़कर उनतालीसवें स्थान पर पहुंच गई है। वैश्विक पर्यटन गतिविधियां महामारी से पहले के स्तर पर लौट आई हैं। विश्व आर्थिक मंच ने कहा कि इस सूची में अमेरिका शीर्ष पर है, जबकि दक्षिण एशिया और निम्न मध्य मध्यम आय वाली अर्थव्यवस्थाओं में भारत सर्वोच्च स्थान पर है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, P F R D A के आंकड़ों के मुताबिक इक्विटी बाजारों में तेजी के कारण नेशनल पेंशन सिस्टम की संपत्ति साल दर साल कितना प्रतिशत बढ़कर रुपए ग्यारह दशमलव नौ चार लाख करोड़ तक पहुंच गई। Riding on buoyant equity markets, national pension system assets grew year on year to touch 11.94 lakh crore rupee according to PFRDA data. First option है 24%, सेकेंड ऑप्शन है 25%, थर्ड ऑप्शन है 26% या फोर्थ ऑप्शन है 28%। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, PFRDA के आंकड़ों के मुताबिक इक्विटी बाजारों में तेजी के कारण नेशनल पेंशन सिस्टम की संपत्ति साल दर साल कितना बढ़कर रुपए ग्यारह दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गई है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी छब्बीस परसेंट। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। PFRDA के आंकड़ों के अनुसार शेयर बाजारों में तेजी के चलते राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली की परिसंपत्तियां साल दर साल 26% से बढ़कर ग्यारह दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए पर पहुंच गई। अटल पेंशन योजना सहित यह समग्र AUM रुपए बारह लाख करोड़ के मील के पत्थर से थोड़ा कम मार्च 2024 के अंत के ग्यारह दशमलव सात तीन लाख करोड़ रुपए के स्तर से अधिक था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, SBI जनरल इंश्योरेंस ने गैर जीवन बीमा उत्पादों की बिक्री की सुविधा के लिए किस लघु वित्त बैंक के साथ एक रणनीतिक बैंक इंश्योरेंस सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? SBI General Insurance has signed a strategic bank insurance collaboration agreement with which small finance bank to facilitate the sale of non-life insurance product. First option है AU Small Finance Bank Limited, second option है Jana Small Finance Bank, third option है Fincare Small Finance Bank Limited या फोर्थ ऑप्शन है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Jana Small Finance Bank. ठीक है दोस्तों, चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने गैर जीवन बीमा उत्पादों की बिक्री को सुविधाजनक बनाने के लिए जन लघु वित्त बैंक के साथ एक रणनीतिक बैंक इंश्योरेंस सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस रणनीतिक साझेदारी के तहत एसबीआई जनरल इंश्योरेंस जन लघु वित्त बैंक के ग्राहकों को समान बीमा उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला उपलब्ध कराएगा। इन उत्पादों में बीमा विकल्पों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल होगी, जैसे स्वास्थ्य, व्यक्तिगत चोट, घर, ऑटो और यात्रा बीमा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, एयरबस हेलीकॉप्टर्स ने भारत में एयरबस हेलीकॉप्टरों की खरीद के वित्त पोषण के लिए किस संगठन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Airbus Helicopters has signed an MOU with which organisation to finance the purchase of Airbus helicopters in India? First option है नाबार्ड, सेकेंड ऑप्शन है आरबीआई, थर्ड ऑप्शन है सिडबी या फोर्थ ऑप्शन है सेबी। बताइएगा दोस्तों, एयरबस हेलीकॉप्टर्स ने भारत में एयरबस हेलीकॉप्टरों की खरीद के वित्त पोषण के लिए किस संगठन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, सिडबी के साथ। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को बढ़ते हैं। एयरबस हेलीकॉप्टर्स और भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक ने भारत में एयरबस हेलीकॉप्टरों की खरीद के वित्त पोषण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। समझौता ज्ञापन के तहत एयरबस हेलीकॉप्टर्स और सिडबी भारत में संभावित नागरिक हेलीकॉप्टर ऑपरेटरों की पहचान करेंगे, जो हेलीकॉप्टरों की खरीद के लिए वित्त पोषण समाधान में रुचि रखते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, मई 2024 में एक उल्लेखनीय पर्वतारोही सिरबाज खान ने पूरक ऑक्सीजन के बिना माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की, वह किस देश से हैं? In May 2024 a notable mountaineer Sirbaz Khan scaled Mount Everest without supplementary oxygen. He is from which country? First option है इंडिया, सेकेंड ऑप्शन है पाकिस्तान, थर्ड ऑप्शन है बांग्लादेश या फोर्थ ऑप्शन है नेपाल।
बताइएगा दोस्तों, मई 2024 में एक उल्लेखनीय पर्वतारोही सिरबाज खान ने पूरक ऑक्सीजन के बिना माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की, वह किस देश से हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, पाकिस्तान देश से हैं। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। एक प्रसिद्ध पर्वतारोही सिरबाज खान ने बिना अतिरिक्त ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की, जिससे वे यह उपलब्धि हासिल करने वाले दूसरे पाकिस्तानी बन गए। खान का लक्ष्य 8000 मीटर से अधिक ऊंची सभी 14 चोटियों पर चढ़ने वाला पहला पाकिस्तानी बनना है। वह पहले ही 13 चोटियों पर चढ़ चुके हैं, जिनमें से दो ऑक्सीजन सपोर्ट के साथ चढ़ चुके हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, Mahindra and Mahindra financial services के मुख्य जोखिम अधिकारी सीआरओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as chief risk officer CRO of Mahindra and Mahindra financial services? First option है अंशिका सिंह, सेकेंड ऑप्शन है साधना सक्सेना नायर, थर्ड ऑप्शन है वसुधा गुप्ता या फोर्थ ऑप्शन है महेश राजा रमन। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D Mahesh Raja Raman. चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। Mahindra and Mahindra financial services ने 1 अगस्त 2024 से महेश राजा रमन को कंपनी का मुख्य जोखिम अधिकारी नियुक्त किया है। वह मल्लिका मित्तल का स्थान लेंगे। राजा रमन विभिन्न बैंकों जैसे Yes bank, HDFC bank, HSBC bank और ANZ Z Grindlays bank से जुड़े रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान आईएआई के उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the vice chairman of the International Aluminium Institute? First option है स्मिता सारंगी, सेकेंड ऑप्शन है अरिंदम बागची, थर्ड ऑप्शन है जॉन स्लेवेन या फोर्थ ऑप्शन है तनु सिंह।
बताइएगा फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C, John Sleven को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। वेदांता एल्यूमिनियम ने अपने सीईओ जॉन स्लेवेन को इंटरनेशनल एल्यूमिनियम इंस्टीट्यूट का उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। इस क्षमता में स्लेवेन एल्यूमिनियम उद्योग के सतत परिवर्तन को बढ़ावा देने और शून्य कार्बन आधुनिक दुनिया में ऊर्जा संक्रमण को सक्षम करने में एल्यूमिनियम की महत्वपूर्ण भूमिका को बढ़ावा देने के उद्देश्य से वैश्विक पहल का नेतृत्व करेगा। स्लेवेन का वैश्विक अग्रणी कंपनी है जिसके पास धातु, खनन और आधुनिक विनिर्माण उद्योग में तीन दशकों से अधिक का समृद्ध अनुभव है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र के किस निकाय ने भारत की पहली पशु वैक्सीन आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के लिए भारत सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Which UN body has signed a MOU with the government of India for India's first animal vaccine supply chain management? First option है FAO, सेकेंड ऑप्शन है ICAO, थर्ड ऑप्शन है UNDP या फोर्थ ऑप्शन है UNFPA। बताइएगा दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के किस निकाय ने भारत की पहली पशु वैक्सीन आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के लिए भारत सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी UNDP के साथ। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के तहत पशुपालन और डेयरी विभाग ने वैक्सीन कोल्ड चेन प्रबंधन, संचार योजना और क्षमता निर्माण के डिजिटलीकरण पर संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम भारत के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते पर पशुपालन एवं डेयरी विभाग की सचिव अलका उपाध्याय और भारत में यूएनडीपी की स्थानीय प्रतिनिधि कैटलिन विसेन ने नई दिल्ली में हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आपने अच्छे से सीखा हो, प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।